एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस channel Bharti Bhawan class ten math solution in Hindi में। आज जो मैं आपको सॉल्यूशन कराने वाला हूं वो है बिहार बोर्ड bharti bhawan के बुक से लिया गया है samantar shreni का। इसे पिछले वीडियो में मैं आपको ग्यारह से लेकर के पंद्रह तक का हल कराया था, उससे पिछले में छः से लेकर के दस तक का और उससे पिछले में एक से लेकर के पाँच तक का samantar shreni का। इस वीडियो में मैं आपको हल कराऊंगा क्वेश्चन नंबर सोलह से लेकर के बीस तक का। तो चलते अपने स्क्रीन पर और यहाँ से आपको बताते हैं कि क्वेश्चन नंबर सोलह से लेकर के बीस तक का कैसे हमें हल करना है, वो भी बहुत ही ईजी तरीके से और फुल एच डी में। कुछ बच्चे कहते हैं कि सर आपके वीडियो जो है पूरे मुझे नहीं दिखाई पड़ते कि मैं कैसे पूरे वीडियो को देख पाऊँ। तो आपको कुछ नहीं करना है, बशर्ते आपको यूट्यूब होगा तो आपको यूट्यूब में क्या करना है, लिखना है B H A R T I Bharti, B H A W N Bharti Bhawan. जैसे ही bharti bhawan आप टाइप करेंगे तो आपको सबसे ऊपर सजेशन में दिखाई देगा Bharti Bhawan class ten math solution in Hindi. इसी पर आपको सर्च कर देना, यही मेरे चैनल का नाम ही है, ठीक है। और ये आपको लाइन से पूरे वीडियो देख जाएगा। उसके अलावा अगर आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो पूरे के पूरे वीडियो आप देख पाएंगे। उसके अलावा आप चाहते कि नहीं मैं डायरेक्ट चैनल पर जाऊं तो आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पर जो आप दिख रहा है ये फोटो वाला साइन जो दिख रहा है, यहाँ पर आपको ये जो फोटो वाला साइन आपको दिख रहा है, मैं जूम कर देता हूँ, जूम आउट जूम इन। ये जो आप फोटो वाला साइन दिख रही है, फोटो वाला साइन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही फोटो वाला साइन पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको डायरेक्ट मेरे चैनल पर ले जाएगा और यहाँ से आप देख सकते हैं पूरे मेरे चैनल की वीडियो। तो आपको कुछ नहीं करना, मैं यहाँ से जूम इन जूम आउट कर लेता हूँ यहाँ से। और यहाँ से देखिए वीडियो वाले आपको कैटेगरी में जाना है। जैसे ही वीडियोज वाले कैटेगरी में जाएंगे आपको यहाँ से ए टू जेड वीडियो में जितने भी वीडियो डाल रखा है सारे के सारे वीडियो यहाँ से देखिए शुरू से यहाँ से ये मेरा फर्स्ट चैप्टर है, यहीं से लेकर के वीडियो मैं डाला हूँ और लाइन से आपको सारे के सारे वीडियो फुल एच डी में मिल जाएंगे, या फिर आप प्ले लिस्ट में से भी जा करके पूरे के पूरे वीडियो को आप देख सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए हम आपको बताते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि <clears throat> किसी त्रिभुज की परिमिति चौबीस सेंटीमीटर है, यदि भुजाओं की लंबाई या samantar shreni में हो एवं सबसे बड़ी भुजा सबसे छोटी भुजा से छह सेंटीमीटर अधिक हो तो त्रिभुज के प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात करना है। त्रिभुज है उसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात करना हमें। तो यहाँ पर लिखेंगे माना कि त्रिभुज की भुजाएं, माना कि त्रिभुज की भुजाएं ए माइनस बी, ए तथा ए प्लस बी है। प्रश्न से अब हमें क्या कह रहा है कि त्रिभुज की परिमिति क्या है, चौबीस सेंटीमीटर है। तो हम क्या करेंगे, परिमिति निकालेंगे। त्रिभुज की परिमिति जो होता है वह तीनों भुजाओं का योगफल होता है। तो तीन भुजा हमारा एक ए माइनस बी है, दूसरा का ए है और तीसरा का क्या है, ए प्लस बी है। तो तीनों भुजाओं का हमें योगफल करना, तो ए माइनस बी प्लस में ए और प्लस में ए प्लस बी जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये देखिए माइनस बी है और यहाँ पर क्या है, प्लस में बी है। ये क्या है, ये है आपका प्लस में बी, ठीक है। तो माइनस बी और प्लस बी कितना हो जाएगा, कट जाएगा, बचेगा एक ए दो ए तीन ए, यानी तीन ए बराबर बचेगा कितना, परिमिति कितना है, परिमिति की जगह चौबीस है तो हम इस परिमिति की जगह यहाँ पर चौबीस रख दिए, इसको जोड़े हैं तो तीन ए बराबर चौबीस, ए बराबर क्या हो जाएगा चौबीस बटे तीन, यानी ए का मान निकल कर आएगा आठ सेंटीमीटर। यहाँ तक आपको क्लियर होगा।
आगे हम आपको बता दें कि क्या करना है। पुनः प्रश्न से कह क्या रहा है यहाँ पर कि यदि भुजाओं यदि भुजाओं की लंबाई samantar shreni में हो एवं सबसे बड़ी भुजा जो है सबसे छोटी भुजा से छः सेंटीमीटर अधिक हो, सबसे बड़ी भुजा छोटी भुजा से छः सेंटीमीटर अधिक हो तो त्रिभुज की प्रत्येक भुजा ज्ञात करना। सबसे बड़ी भुजा क्या हो जाएगा ए प्लस बी और सबसे छोटी भुजा हो जाएगा ए माइनस बी। तो सबसे बड़ी भुजा जो है सबसे छोटी भुजा से छः सेंटीमीटर अधिक है, तो इसमें क्या करेंगे छः सेंटीमीटर को हम जोड़ देंगे। तो ए प्लस बी और ये ए माइनस बी है तो इधर आएगा तो ये प्लस में ए है, ये प्लस में तो इधर आकर माइनस हो जाएगा, ये माइनस में बी है तो इधर आके प्लस हो जाएगा, बराबर में छः। अब क्या करेंगे माइनस ए और ये प्लस में ए है, कट जाएगा तो बचेगा एक बी और एक बी यहाँ पर है तो कितना बचेगा दो बी, दो बी बराबर छः, बी बराबर क्या हो जाएगा छः बटे दो, यानी बी का मान आ जाएगा तीन। अब हमें क्या करेंगे ए और बी का मान हमें मालूम चल गया है, तो त्रिभुज की तीन भुजा भी हम शुरू में माने हुए थे ए माइनस बी, ए और ए प्लस बी, इसमें हम क्या करेंगे मान को रख देंगे। चलिए मान को हम रख देते हैं। तो त्रिभुज की छोटी भुजा क्या है ए माइनस बी है, ए की जगह आठ निकला और बी की जगह तीन, आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच, यानी त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा हो गई पाँच। त्रिभुज की एक भुजा जो है बिचला भुजा है वो ए है, ए मतलब आठ हो जाएगा और तीसरी भुजा हो जाएगा ए प्लस बी यानी आठ प्लस तीन यानी ग्यारह। इस तरह से अतः त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई पाँच सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और ग्यारह सेंटीमीटर हो गया। त्रिभुज की भुजाएं की लंबाई कितना हो गया पाँच सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और ग्यारह सेंटीमीटर, ये इसका उत्तर हो गया। चलिए अब हम आपको सत्रह नंबर क्वेश्चन बताते हैं कि किसी त्रिभुज के कोण किसी त्रिभुज के कोण samantar shreni में है, जो सॉरी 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 किसी सम चतुर्भुज है, यहाँ पर त्रिभुज नहीं, किसी चतुर्भुज के कोण samantar shreni में है, यदि इनमें सबसे छोटा कोण साठ डिग्री हो तो चतुर्भुज का सबसे बड़ा कोण ज्ञात करना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको सिंपल में, बाकी हम कुछ नहीं, आप जैसे जैसे मैं बनाता हूँ उसे उसे आपको फॉलो करना है। किसी त्रिभुज के सॉरी किसी सम चतुर्भुज के है, यहाँ पर त्रिभुज त्रिभुज बार बार बोला रहा है, यहाँ पर चतुर्भुज है, किसी चतुर्भुज के कोण samantar shreni में है, यदि इनमें सबसे बड़ा छोटा कोण सबसे छोटा कोण कितना है साठ डिग्री हो तो चतुर्भुज का सबसे बड़ा कोण ज्ञात करना है। चलिए यहाँ पर हम मान लेते हैं कि माना कि चतुर्भुज की भुजाएं, चतुर्भुज होता है चार कोणों से मिलकर के बना रहता है, इसीलिए चतुर्भुज की चार कोण होगा A minus three B, A minus B, A plus B और ए प्लस में थ्री बी हो जाएगा। ठीक है, जब हमें तीन मान लेना रहेगा तो हम ए माइनस बी से शुरू करते हैं, ए ए प्लस में बी में चल जाता है। चार मान लेना है तो ए माइनस थ्री बी से शुरू करेंगे और चतुर्भुज होता है वह चूंकि चार कोणों से बना हुआ रहता है, उसमें चार भुजाएं होती है, इसीलिए इसका चार मान हम मानेंगे। ठीक है, हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल कितना होता है तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है, इसीलिए A minus three B plus में A minus B, A plus B और ए प्लस थ्री बी बराबर तीन सौ साठ डिग्री है। तो क्या हो जाएगा माइनस बी और यहाँ पर देखिए प्लस बी है, यहाँ पर देखिए माइनस बी और ये प्लस बी क्या हो जाएगा कट जाएगा, और इसी तरह से यहाँ पर माइनस थ्री बी और यहाँ पर क्या है प्लस में थ्री बी है, ये दोनों क्या हो जाएगा कट जाएगा।
जैसे ही कट जाएगा तो हम आगे का प्रोसेस करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर बचेगा ए, दो गो ए, तीन गो ए और यहाँ पर बचेगा एक चार ए, यानी चार ए बराबर कितना बच गया तीन सौ साठ डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री बच गया। ए का मान करेंगे तीन सौ साठ डिग्री बटे में चार होगा। ये जो जीरो है ये जीरो देख रहे नहीं है, ये तीन डिग्री के ऊपर का मान था, तो तीन सौ साठ बटे चार करेंगे यानी ए का मान कितना आ गया नब्बे डिग्री आ गया। अब ए का मान हमें मालूम चल गया है, ठीक है। अब क्या करना है, बी का मान ज्ञात करना है। बी का मान ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, प्रश्न से चलेंगे। क्या कह रहा है कि यदि इनमें सबसे छोटा कोण साठ डिग्री है, क्या कह रहा है, यदि इनमें से सबसे छोटा कोण जो है साठ डिग्री है। सबसे छोटा कोण यहाँ पर आपको बता दें कि सबसे छोटा कोण क्या हो जाएगा, शुरू वाला जो होता है सबसे छोटा कोण होता है, यानी A minus three B, A minus three B बराबर क्या है साठ डिग्री है, तो ए का मान नब्बे डिग्री है, तो नब्बे डिग्री यहाँ पर पुट करेंगे, नब्बे माइनस थ्री बी बराबर साठ डिग्री, नब्बे और ये साठ डिग्री था, ये प्लस में इधर खींच लिए तो माइनस में हो जाएगा, और ये माइनस में थ्री बी था, इसको हम राइट साइड में ले लिए दाहिने तरफ में तो प्लस में हो जाएगा। नब्बे में से साठ जाएगा तो तीस बचेगा और तीस बराबर क्या हो जाएगा तीन बी, ठीक है, तीस बराबर तीन बी यानी बी बराबर कितना हो जाएगा तीस बटे तीन, यानी बी बराबर हो जाएगा दस डिग्री। इसीलिए बी बराबर कितना हो गया दस डिग्री। सबसे बड़ा कोण क्या हो गया ए प्लस थ्री बी, ए की जगह नब्बे है और बी की जगह यहाँ पर थ्री इंटू बी की जगह क्या होगा दस, नब्बे प्लस तीन ढाई के तीस, यानी नब्बे प्लस तीस कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री। यानी त्रिभुज के सबसे बड़े कोण को मान, सबसे बड़े कोण का मान हमें ज्ञात करना था, सॉरी त्रिभुज त्रिभुज यानी चतुर्भुज है, तो चतुर्भुज का सबसे बड़ा कोण हमें ज्ञात करना था, तो सॉरी त्रिभुज त्रिभुज बुला रहा था तो चतुर्भुज था, और चतुर्भुज की जगह बाय the way त्रिभुज बुलाया हुआ तो सॉरी भर। और यहाँ पर हमें क्या करना है, तो चतुर्भुज के सबसे बड़े कोण यहाँ पर ज्ञात करना था, तो चतुर्भुज के सबसे बड़े कोण एक सौ बीस डिग्री हो गया। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अठारह नंबर है कि कोई बच्चा किसी वर्ष के प्रथम सप्ताह में पाँच रुपये बचाता है। एक बच्चा है जो किसी वर्ष के प्रथम सप्ताह में पाँच रुपया बचाता है और उसके बाद साप्ताहिक बचत एक दशमलव सात रुपया बढ़ा बढ़, बढ़ाता जाता है, यानी कि पहले सप्ताह में जो पाँच रुपया बचा बढ़ा बचाता है उसे क्या करता है कि एक रुपया पचहत्तर पैसा अगले सप्ताह में बढ़ा करके बचाता है। तो बताइए किसी सप्ताह में उसकी साप्ताहिक बचत किस सप्ताह में, ठीक है, किस सप्ताह में, ठीक है, किस सप्ताह में उसकी साप्ताहिक बचत बीस दशमलव सात पाँच बीस दशमलव सात पाँच रुपया हो जाएगी। ये आपका क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए कि एक बच्चा है, पहले सप्ताह में पाँच रुपया बचाया, दूसरे सप्ताह में एक दशमलव सात पाँच बढ़ाते बढ़ाते गया। अब कह रहा है कि कब उसका पैसा जो है बीस दशमलव सात पाँच हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर ध्यान करना है कि माना कि वर्ष के प्रथम सप्ताह में उसकी बचत क्या हो जाएगा पाँच रुपया। माना कि वर्ष के प्रथम सप्ताह में उसकी बचत यानी शुरू जो किया था पाँच रुपया से, दूसरे सप्ताह में एक दशमलव सात पाँच को हम जोड़ देंगे, एक दशमलव सात पाँच को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक मान निकल कर आ जाएगा। तीसरे सप्ताह में क्या हो जाएगा, पाँच प्लस दो गुने एक दशमलव सात सात पाँच, यहाँ पर क्या हो जाएगा दो दशमलव एक दो दो इंटू Two into A one point seven five, ठीक है, ये हो जाएगा। और चौथे सप्ताह में तीन into one point seven five यानी तीन बार इसको करेगा मल्टीपल, ठीक है। जो samantar shreni में samantar shreni में है जिसका प्रथम पद क्या है ए, ए बराबर क्या है पाँच है, पदांतर क्या हो जाएगा वन पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा। अब इसे आप गुना भाग करेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा, देखिए वन पॉइंट सेवन फाइव इसमें भी है, वन पॉइंट सेवन फाइव इसमें भी है और इसमें भी है। घटाएंगे तो एक्यूरेट मान हमारा आ जाएगा, एक जगह आ जाएगा पाँच, क्योंकि बचत क्या है ये पहला ए बराबर हो जाएगा पाँच और दूसरा का घटाएंगे एक पाँच दशमलव एक सात पाँच में से पाँच को घटाएंगे तो हमारा आएगा आंसर कितना है, यानी एक दशमलव सात पाँच आएगा, यानी पदांतर का मान यानी डी का मान एक दशमलव सात पाँच है। माना कि एनवा एनवा सप्ताह में उसकी बचत बीस दशमलव सात बीस दशमलव सात पाँच रुपया हो जाता है, एनवा सप्ताह मान लेते हैं कि नंबर, इसीलिए टी एन बराबर क्या हो जाएगा A plus N minus one into D. हम टी एन की जगह बीस दशमलव सात पाँच रखेंगे क्योंकि बीस दशमलव सात पाँच पूछ रहा है कि कौन सप्ताह में कौन नंबर का सप्ताह है उसमें हो जाएगा। तो ए की जगह पाँच प्लस में N minus one into D की जगह क्या है वो एक दशमलव सात पाँच है, तो एक दशमलव सात पाँच हम डी की जगह पुट कर दिए, ठीक है। बीस दशमलव सात पाँच ये प्लस में पाँच था तो हम इधर खींच लिए, क्या किए बाएं तरफ में हम खींच लिए इधर, तो प्लस में रहता तो माइनस में हो जाता है और इधर बच गया क्या N minus one into N minus one into one point seven five, ठीक है। अब क्या हो जाएगा बीस दशमलव सात पाँच में से पाँच को घटाएंगे तो पंद्रह दशमलव सात पाँच बचेगा, कितना बचेगा पंद्रह दशमलव सात पाँच और इधर बचेगा N minus one into one point seven five. अब क्या करेंगे एन माइनस वन का हमें मान निकालना है तो क्या हो जाएगा पंद्रह दशमलव सात पाँच में से पंद्रह दशमलव सात पाँच है उसमें हम क्या करेंगे वन दशमलव सात पाँच से भाग देंगे, वन दशमलव सात पाँच से क्या करेंगे भाग देंगे। ये दोनों तरफ देख रहे हैं ये दो अंक के बाद दशमलव है, इसमें भी दो अंक के बाद दशमलव है, कट जाएगा। एक सौ पचहत्तर से पंद्रह सौ पचहत्तर को आप भाग करेंगे तो नौ मरतबे में कटेगा, कितने मरतबे कटेगा नौ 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 मरतबे में कटेगा और एन माइनस वन इधर बच जाएगा। अब हम क्या करेंगे माइनस में वन है इसको भी हम बराबर के बाएं तरफ भेज देंगे, बराबर के बाएं तरफ, बराबर के बाएं तरफ जैसे जाएगा माइनस वन तो प्लस वन हो जाएगा, एन प्लस वन बराबर एन, यानी एन का मान क्या हो जाएगा एन प्लस वन हो नौ प्लस एक जुटेगा तो एन का मान कितना हो जाएगा दस। अतः दसवें सप्ताह में बच्चे का बचत जो हो जाएगा बीस दशमलव सात पाँच रुपया हो जाएगा। अतः दसवें सप्ताह में बच्चे का जो बचत हो जाएगा बीस दशमलव सात पाँच रुपया हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उन्नीसवें नंबर है कि एक व्यक्ति वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में किसी नौकरी में एक व्यक्ति वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में किसी नौकरी में पाँच हजार रुपये प्रति वर्ष वेतन पर लगा वेतन पर वो नौकरी करने लगा। प्रत्येक वर्ष वेतन में दो सौ रुपये वृद्धि होती थी। प्रत्येक वर्ष क्या होता था दो सौ रुपये की वृद्धि होता था, मतलब दो सौ रुपये उसका वेतन प्रति प्रति मतलब प्रत्येक वर्ष उसका बढ़ता था। तो किस वर्ष उस व्यक्ति का वेतन सात हज़ार रुपया हो जाएगा, सात सात हज़ार रुपया हुआ था। तो इस क्वेश्चन को हम ए पी में अर्थमेटिक प्रोग्रेस यानी samantar shreni में बना करके आपको देना है। तो कैसे बनाना है देखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे हल। चूंकि उन्नीस सौ पंचानवे में व्यक्ति का वेतन जो है पाँच हज़ार रुपया था और उन्नीस सौ छियानवे में क्या हो जाएगा हमें जो है दो दो सौ रुपया बढ़ाना है तो पाँच हज़ार दो सौ हो जाएगा। उन्नीस सौ संतानवे में हो जाएगा पाँच हज़ार चार सौ और उन्नीस सौ अंठानवे में हो जाएगा पाँच हज़ार छः सौ। इस तरह से हम दो तीन मान निकाल लेंगे ताकि हमारा ए डी का मान निकल कर आ जाए।
अतः व्यक्ति का वेतन समांतर क्रम में है, क्योंकि घटाएंगे दो सौ में से पाँच सौ को घटाएंगे, पाँच हज़ार दो में से पाँच सौ घटाएंगे तो फिर हमारा पाँच हज़ार को घटाएंगे, पाँच हज़ार दो में सौ में से तो दो सौ बचेगा, या फिर पाँच हज़ार चार सौ में से पाँच हज़ार दो सौ को घटाएंगे तो भी दो सौ बचेगा। इस तरह से एपी का मान जो है सेम टू सेम आ रहा है घटाने पर डी का मान, तो ए का मान पाँच हज़ार और पदांतर मतलब डी का मान कितना आ गया, पदांतर को ही डी कहते हैं, दो सौ हो गया। माना कि एनवे वर्ष में एनवे वर्ष में उसका वेतन सात हज़ार रुपया हो जाता है। एनवे वर्ष किस कैसे वर्ष में, एनवे वर्ष में, तो टी एन बराबर क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D. T N बराबर A plus N minus one into D. पूछ रहा है कि सात हज़ार रुपया कौन सा कौन सा मार कौन सा वर्ष में हो जाएगा। हमें यहाँ पर निकालना है टी एन की जगह सात हज़ार और ए की जगह पाँच हज़ार प्लस में N minus one into D, D की जगह दो सौ रुपया, क्योंकि पदांतर क्या है यहाँ पर दो सौ है। हम यहाँ पर डाल देंगे सात हज़ार, ये पाँच हज़ार प्लस में प्लस में इधर खींचेंगे तो माइनस में बराबर में एन माइनस वन इंटू दो सौ। अब क्या करेंगे, सात हज़ार में से पाँच हज़ार जाएगा तो कितना बचेगा दो हज़ार, और ये दो सौ को हम क्या करेंगे इधर भागा में कर देंगे तो दो हज़ार भागे दो बराबर में एन माइनस वन बचेगा। यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हुआ होगा, देखिए सात हज़ार में से अगर हम पाँच हज़ार को घटाते हैं तो दो हज़ार बचेगा, दो हज़ार बराबर कितना बचेगा एन माइनस वन इंटू दो सौ बचेगा। लेकिन ये दो सौ क्या है गुना में है, तो ये गुना में हम क्या करेंगे, गुना में गुना में जो रहता है वह इधर जाता है तो भाग में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम इधर भाग में कन्वर्ट कर दिए, दो सौ को दो सौ से दो हज़ार में भाग करेंगे तो दस मरतबे कटेगा, ये माइनस में वन है, सेम टू सेम हम बाएं तरफ भेज देंगे तो प्लस में वन हो जाएगा, यानी एन बराबर क्या हो गया ग्यारह, यानी कि ग्यारहवें वर्ष, अतः ग्यारहवें वर्ष के बाद यानी उन्नीस सौ पंचानवे में ग्यारह जोड़ेंगे तो दो हज़ार छः हो जाएगा, पंचानवे पाँच सौ और छः, यानी दो हज़ार छः में उस व्यक्ति का वेतन सात हज़ार रुपया हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा था कि उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया और कितने वर्ष के बाद सात हज़ार रुपया हो जाएगा, तो ग्यारह वर्ष बाद यानी दो हज़ार छः में सात हज़ार रुपया हो जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी था, आपको बनाने में बहुत ही मन लगता होगा और आपको आसान लगता होगा। अब अब हम आपको ले चलते हैं बीसवें नंबर क्वेश्चन, वो तो बहुत ही ईजी है। चलिए निम्नलिखित में संख्याओं का माध्य निकालना है। माध्य निकालना बहुत भारी नहीं होता बल्कि बहुत ही ईजी होता है, और ये आपको माध्य माध्य का बहुलक भी आगे जाकर के पढ़ाया जाएगा। बस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा दें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें अपने दोस्तों के पास, ताकि मैं जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड करते चलूँ। अगला चैप्टर शायद त्रिभुज है, तो त्रिभुज का भी वीडियो मैं बनाने वाला हूँ। ए टू जेड चैप्टर का मैं वीडियो इस पर अपलोड करने वाला हूँ। तो निम्नलिखित में संख्याओं का माध्य निकालना है। पहला नंबर क्वेश्चन का आ रहा है कि बीस का पहला सात और उन्नीस है, तो सात और उन्नीस का हम माध्य निकालना है। चूंकि माध्य बराबर फॉर्मूला होता है A plus B by two. माध्य का फॉर्मूला क्या होता है A plus B by two, जहां ए तथा बी दी गई संख्या है। ए तथा बी क्या है, दो दी गई संख्या है, इसीलिए माध्य बराबर क्या हो जाएगा सात प्लस उन्नीस बटे दो। सात प्लस उन्नीस का मान कितना हो जाएगा उन्नीस एक बीस, छः छब्बीस बटे दो, यानी आंसर आ जाएगा तेरह। कितना आ जाएगा तेरह आ जाएगा। इस तरह से इसका उत्तर हो गया तेरह। ठीक है, अब हम चलते हैं दूसरे नंबर क्वेश्चन की तरफ। दूसरे नंबर क्वेश्चन जो है बीस का, वो कह रहा है कि माइनस तीन और पंद्रह, तो माध्य यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस तीन प्लस में पंद्रह बटे दो, तो पंद्रह में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा बारह। बारह बटे दो को मान करेंगे तो काटेंगे तो कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। बारह बटे दो यानी काटेंगे तो क्या हो जाएगा छः हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से इसका भी आंसर हमें मालूम चल गया।
अगला क्वेश्चन जो है तीसरा नंबर है, और तीसरा नंबर क्वेश्चन का हम बनाएंगे, यहाँ पर माध्य निकालना है। तो ये हो गया ए वन बटे थ्री हो गया ए, और वन बाई एट हो गया हमारा बी, ठीक है। तो ए और बी का मान जब हमें मालूम है तो हम यहाँ से क्या करेंगे, पूरा का पूरा मान निकालेंगे, यानी माध्य हमें निकालना है। तो एक बटे तीन प्लस में एक बटे आठ और इसका बटा में क्या करेंगे, दो करेंगे। क्या करेंगे, दो कर देंगे। तो दो करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो करेंगे तो देखिए यहाँ पर हम जोड़ेंगे, बटा पर का जोड़ करेंगे। बटा पर का जोड़ करना बहुत ही ईजी होता है, बस आपको देखना है कि कैसे हमें बटा पर का जोड़ करना है। बटा पर के जोड़ करने के लिए यहाँ पर हम देखिए तीन और आठ का एल सी एम करेंगे। तीन और आठ का एल सी एम जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चौबीस, और तीन अठे चौबीस तो एक अठे आठ, और आठ तीन चौबीस तो एक तीन, आठ तीन कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह बटे चौबीस और बटा में दो हो जाएगा। कितना हो जाएगा ग्यारह बटे चौबीस और बटा में दो। अब दो के बटा में कुछ भी नहीं है तो एक छिपा रहता है, तो ग्यारह बटे चौबीस गुने एक बटा दो, इसे ग्यारह को वन से गुना करेंगे ग्यारह, चौबीस को दो से गुना करेंगे तो अड़तालीस, अड़तालीस हो जाएगा ग्यारह बटे अड़तालीस। इस तरह से ये जो चैप्टर का था तीसरा नंबर क्वेश्चन भी आपको बनाकर हम आपको बता दिए हैं। अब चलते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन जो दो, दो, दशमलव वाला है। दशमलव वाले क्वेश्चन को हम कैसे हल करेंगे। दशमलव वाले क्वेश्चन बहुत ही ईजी होता है, बस आपको ध्यान देखना ध्यान से देखना है। पहला नंबर मान जो होता है ए का मान हो जाता है, दूसरा का नंबर जो होता है बी का मान हो जाता है, ए प्लस बी यानी one plus seven one one point seven two और टू पॉइंट सेवन टू बटे में टू, दोनों को जोड़ेंगे तो एक और दो जोड़ेंगे तो तीन, और सात और सात को जोड़ेंगे तो चौदह, दो और एक तीन, एक हासिल हो जाएगा चार, चार दशमलव चार तीन बटे दो। हम इसे क्या करेंगे, दशमलव को तोड़ेंगे, दो अंक के बाद दशमलव है तो नीचा में क्या करेंगे सौ से गुना करेंगे यानी दो सौ, इसे भाग करेंगे दो सौ को चार सौ तैंतालीस में तो दो दशमलव दो पाँच एक उत्तर आ जाएगा। इस तरह से एपी का जो था फोर का ए ये खत्म हो चुका है। फोर का बी हम जस्ट वीडियो बनाएंगे, फोर के बी के बाद हम आपको त्रिभुज का भी वीडियो बना करके अपलोड करेंगे इस चैनल पर। बस चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर ले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा।